Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. So आज की वीडियो में मैं आपके साथ पांच DIY candle holder बनाना बताऊंगी आपको, बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं। तो चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलते हैं हमारे फर्स्ट DIY की तरफ। तो फर्स्ट DIY में मैंने यूज़ किया cardboard का, और cardboard का हमने एक सर्किल इस तरीके से कट कर लेना है। सर्किल कट करने के बाद मैं इस पर कलर करूँगी, कोई भी आप कलर इस पर कर सकते हो। उसके बाद मैंने लिया है बैंगल, और बैंगल पर ग्लू लगा के कुछ इस तरीके से सर्किल को इस पर पेस्ट कर देंगे। उसके बाद लिया है मैंने कलरफुल पॉम पॉम, और एक one by one pom pom को हम चारों तरफ इसके स्टिक कर देंगे। और कैंडल रखने के बाद कुछ इस तरीके का लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है, इजी फाइव मिनट में बनने वाला है। तो चलो चलते हैं हमारे सेकंड DIY की तरफ। तो सेकंड जो DIY है उसमें मैंने अगेन बैंगल का यूज़ किया है, और बैंगल के ऊपर हमें वूल अच्छे से चारों तरफ जो है इस पर लपेट देना है, बैंगल को कवर कर देना है अच्छे से। सो इसी तरीके से देखिए मैंने जो है प्रोसेस को करते हुए दो बैंगल्स को कवर कर लिया है। अब हम इन दोनों बैंगल्स को आपस में स्टिक कर देंगे with the help of glue. And उसके बाद मैंने कुछ बीड्स की एक इस तरीके से लड़ी ली है और इसको सैन दोनों बैंगल्स के बीच में बांध दिया है। तो ये इसका फाइनल लुक है। कैसा लग रहा है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और ये भी बताइएगा कौन सा कैंडल जो है DIY आपको बेस्ट लगा है। तो चलते हैं हमारे थर्ड DIY की तरफ। उसके लिए मैंने अगेन cardboard का यूज़ किया है, और इस सर्किल और मैंने एक जो खाली टेप होती है वो टेप का जो राउंड सर्किल होता है cardboard वाला, वो यूज़ किया है, और इसको इसके cardboard के बीच में हमें स्टिक कर लेना है। फिर हमें इस पर कलर करना है, कोई भी कलर आप कर सकते हो। कलर करने के बाद मैं यहाँ पे कुछ लेस का यूज़ करूँगी। सो इस जो हमारा टेप वाला रोल है इसके चारों तरफ हमें जो है लेस को पेस्ट कर देना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने पेस्ट किया है। उसके बाद नीचे वाला जो cardboard था उसके ऊपर मैंने छोटे छोटे मिरर्स को ऐड कर दिया है, बहुत ही अच्छा इससे लगेगा ये। और नीचे का जो रफ एरिया है इसको भी मैंने कवर करने के लिए जो है यहाँ पे लेस का यूज़ किया है। अब लेस को स्टिक करने के बाद मैं अगेन यहाँ पे बैंगल का यूज़ करूँगी। सो बैंगल के चारों ऊपर की साइड हमें ग्लू लगानी है और इसे स्टिक कर देना है। सो ये हमारा एक candle holder बन के रेडी हो गया। कैसा लग रहा है प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से हम बना रहे हैं ये। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट DIY की तरफ, यानी फोर्थ DIY की। उसके लिए मैंने यहाँ पे मोल्डेड क्ले का यूज़ किया है, और क्ले को हमें कुछ इस तरीके से इस तरीके से एक रोटी जैसी बना लेनी है और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक लोटस का पैटर्न बनाया था कागज़ पे, उसे कट करके और हमें इसे जो मोलेट क्ले थी उसके ऊपर कट कर लेना है। तो कुछ इस तरीके का हमारा पैटर्न रेडी हो जाता है। उसके बाद मैंने एक कटोरी ली है और उसमें इसे रख दिया है। जब तक ये ड्राई होता है इसे रख देंगे। मैंने इसे ऑल नाइट छोड़ दिया था तो मैंने इसी तरीके से तीन बनाए हैं। फिर मैंने इन पर किया है कलर गोल्डन। आपको कोई भी कलर इस पर कर सकते हो। तो ये है इसका फाइनल रिज़ल्ट। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। और ये वाला कैंडल जो होल्डर है ना बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो इस बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताना कि कैसा लगा है आपको। चलते हमारे फिफ्थ DIY की तरफ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक चाय का ही कफ था जो कि मेरा टूट चुका था, तो उसकी जो उसके ऊपर मैंने कलर किया। कलर करने के बाद मेरे पास कुछ वेस्ट वूल रखे हुए थे, तो मैंने सोचा उन्हीं का यूज़ किया जाए। तो ग्लू लगाकर मैंने यहाँ पे ग्लू सॉरी इसको वूल को मैंने यहाँ पे अच्छे से पेस्ट कर लिया है। सो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, आप लेस भी यहाँ पे लगा सकते हो अगर आपके पास वूल नहीं है तो। सो इस तरीके से ग्लू लगा करके हमें वूल को यहाँ पे जो है कवर कर लेना है। तो मैं दो तीन कलर के यहाँ पे वूल का यूज़ करूँगी। फिर मैंने ये देखिए येलो कलर का वूल लगाया है। सो इसी तरीके से मैं एक और यानी कि पर्पल कलर का वूल और लगाने वाली हूँ। सो, इस तरीके से मैंने तीनों को कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद जो इसके ऊपर वाला पार्ट है उस पर हमें ग्लू लगानी है और वन बाय वन हमें छोटे वाले राउंड मिरर्स जो है यहाँ पे स्टिक कर देना है, क्योंकि जब हम इसमें कैंडल रखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा ही शाइन करने वाले हैं मिरर। तो इस तरीके से हम ज़ीरो बजट में इस दिवाली अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं और इस तरह की कैंडल DIY आप अपने घर पे बनाइएगा, बाज़ार में ज़्यादा कॉस्टली मिलते हैं, तो हम इसे घर पे वेस्ट मटेरियल से बना सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर देना, क्योंकि दिवाली तक इसी तरीके की जो DIY वीडियो है मेरे चैनल पे आती रहेंगी। तो चलो इसका फाइनल रिजल्ट देख लेते हैं कैसा लग रहा है। तो मैंने इसमें रखी है कैंडल और उसके बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक लगा है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है। तो इस बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा and thanks for watching video.